हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल कॉम्पिटिशन कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, आइदर UPSC, स्टेट पीसीएस, SSC के सीएचएसएल, सीजीएल या आरआरबी, रेलवे का एनटीपीसी वगैरह की, तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं, क्योंकि आपको हमारे चैनल में इन सभी एग्जाम से रिलेटेड current affairs के वीडियोस देखने को मिल जाएंगे दोस्तों। तो अगर आप चाहें तो Subscribe कर सकते हैं। फिलहाल आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं Physics, और ये है Lucent Physics, sorry, and this is lecture number 3 of Lucent Physics. इससे पहले लेक्चर नंबर 1 और 2 ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं हम, नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक कीजिए, दोनों वीडियोज या प्लेलिस्ट आपके सामने आ जाएगी जिसमें जाके आप दोनों वीडियोस को देख सकते हैं। और पिछली दो वीडियोस की मैं आपको याद दिला दूं तो हमने फर्स्ट वीडियो में यानी कि फर्स्ट पार्ट में देखा था अबाउट द यूनिट्स, हमने देखा था आखिर यूनिट क्या होती है, ठीक है, कि कोई भी फिजिकल क्वांटिटी है उसको मेजर करने के लिए हमें जो है यूनिट्स की आवश्यकता पड़ती है, ऑलराइट। और उसके बाद हमने देखा था डिफरेंट सिस्टम ऑफ यूनिट्स, ठीक है, चाहे वो एमकेएस सिस्टम हो और आपका सीजीएस सिस्टम हो या एसआई सिस्टम यानी कि सिस्टम इंटरनेशनल। सिस्टम इंटरनेशनल के अंदर हमने देखा था दो टाइप की unit, one is fundamental unit and another one is derived units. Fundamental units basically 7 fundamental units होती है and 2 are supplementary unit, plane angle और solid angle, radian and steradian respectively. फिर होती हैं डिराइव्ड यूनिट्स। डिराइव्ड यूनिट्स ऐसी जो दो या दो से अधिक फंडामेंटल यूनिट्स को मिलके बनी हो, जैसे कि फोर्स की यूनिट का एग्जांपल देके मैंने आपको समझाया था। और इन्हीं डिराइव्ड यूनिट्स के लिए देखने के लिए कि आखिर फंडामेंटल पावर्स को कितना हमने रेज किया, ठीक है, कितना रेज करके हमने डिराइव्ड यूनिट को निकाला, उसी के लिए हमने पूरा का पूरा पढ़ना पड़ता है डायमेंशन, ठीक है, या डायमेंशनल फार्मूलाज। तो ये डायमेंशनल फार्मूलाज भी कुछ इंपॉर्टेंट हमने डिस्कस किए थे इन यूनिट नंबर 2 या लेक्चर नंबर 2 में। तो ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर दी थी और इसी के साथ हमारा जो फर्स्ट चैप्टर आप कहते हैं 11th क्लास का यूनिट एंड मेजरमेंट, वो खत्म हो चुका था विद डायमेंशनल फार्मूलाज आल्सो। अब हम चलते हैं हमारा जो दूसरा चैप्टर रहता है वैसे, और lucent की बुक में भी आपको अगला टॉपिक मिल जाएगा जिसमें कि हम पढ़ेंगे scalar and vector quantity, vector quantities. तो इस चीज़ को हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। मेक श्योर वीडियो को पूरा देखना, ठीक है, और चीज़ें आपको बिल्कुल समझ में आ जाएंगी। और Scalar Vector quantity के साथ साथ एक और टाइप की क्वांटिटी होती है दोस्तों जिसको कि हम डिस्कस करेंगे, और उसका नाम है दोस्तों।
Tensor quantities. अब वो भी देखेंगे कि आखिर टेंसर क्वांटिटीज क्या होती हैं, इसको भी समझने की को-, कोशिश करेंगे कि आखिर टेंसर क्वांटिटीज क्या है and what is the basic difference between vector and tensor quantity. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों Scalar quantity से। बहुत ही आसानी से मैं आपको चीज़ें समझाऊंगा और आज की इस वीडियो में इतना ही देखेंगे, शॉर्ट लेक्चर रहेगा, ठीक है, जितना भी टाइम लगे। तो दोस्तों scalar quantity are those physical quantity which have only magnitude no direction. क्या कहा मैंने, एक बार मैं रिपीट कर रहा हूँ। Those physical quantities which have only magnitude no direction is called as scalar quantity. यानी सिर्फ only magnitude, magnitude no direction, no direction, यानी कि जिसको, इसको अगर मैं हिंदी में कहूँ तो सदिश राशि कहते हैं। आई थिंक सही लिखा होगा, सदिश राशि। ठीक है, अब हिंदी में हम पढ़ाते नहीं है बट मैंने ऐसे ही लिख दिया, आपको समझ आ जाना चाहिए। सदिश राशि इसको हम कहते हैं, शायद गलत लिख दिया तो ठीक है, सदिश राशि इसको हम कहते हैं हिंदी में Scalar quantity के। अब ऐसी क्वांटिटी जिसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड हो, ठीक है, डायरेक्शन की जरूरत नहीं पड़ती है। जैसे मैं कह रहा हूं आपसे 5 किलोमीटर, जैसे आप मान लीजिए 5 किलोमीटर पैदल चले या आपने 5 किलोमीटर बाइक को राइड किया, तो इसमें मैं डायरेक्शन बता रहा हूं नहीं बता रहा हूं, मैं क्या कह रहा हूं सिर्फ और सिर्फ 5 kilometre, I am only saying 5 kilometre. ठीक है, अब हो सकता है 5 किलोमीटर आप ईस्ट में गए हो, हो सकता है वेस्ट में गए हो, हो सकता है नॉर्थ में गए हो, हो सकता है साउथ में गए हो, नॉर्थ ईस्ट में गए हो, नॉर्थ वेस्ट में गए हो, तो कोई भी कुछ भी चीज हो सकती है, पॉसिबिलिटीज बहुत हैं, बट मैं डायरेक्शन की बात ही नहीं कर रहा हूं। I am only saying that you have covered 5 kilometre today. तो यही क्या है दोस्तों, जब ऐसी ही बातें करी जाती हैं जिसमें कि हम डायरेक्शन की कोई बात नहीं करते कि कौन सी दिशा में क्या हुआ, ये सारी बातें नहीं करते, हम सिर्फ बात कर रहे हैं कि 5 किलोमीटर डिस्टेंस तय गई है, तो ये क्या हो जाएगी, Scalar quantity हो जाएगी। अब सीधा वेक्टर की ओर बढ़ते हैं। अगर मैं कह दूं दोस्तों आपने 5 किलोमीटर ईस्ट की तरफ को यात्रा करी है, आज आपने 5 किलोमीटर ईस्ट की तरफ को आप चले हैं, then this thing became the vector quantity. तो यही चीज क्या बन जाएगी, vector quantity बन जाएगी। ठीक है, अब क्यों बनी vector quantity, देखो क्योंकि vector quantity तब बनी जब मैंने इसके साथ डायरेक्शन को जोड़ दिया। पहले मैंने सिर्फ कहा था कि 5 किलोमीटर, लेकिन उसके बाद मैंने कहा 5 किलोमीटर ईस्ट, तो जैसे ही मैंने 5 किलोमीटर ईस्ट कहा तो यही Scalar quantity जो थी 5 किलोमीटर, अब क्या बन गई, ईस्ट जुड़ते ही vector quantity बन गई। कोई भी डायरेक्शन जुड़ जाए तो वो vector quantity बन जाती है। अब चलते हैं vector quantity की ओर, इसकी भी डेफिनेशन अच्छी तरीके से समझ लेते हैं। चीज तो समझ में आ गई होगी आई होप। सेकंड रहती है vector quantity. अब vector quantity क्या होती है, मैं डेफिनेशन बता देता हूं। Vector quantity is those physical quantities which have magnitude and direction both. ठीक है, मैग्नीट्यूड भी होता है, डायरेक्शन भी होता है, दोनों होते हैं। And they also follows vector law of addition. ठीक है, यानी कि ट्रायंगल लॉ ऑफ एडिशन भी जिसको हम कहते हैं, ट्रायंगल लॉ को जरूर फॉलो करते हैं। तो क्या है वेक्टर क्वांटिटीज की, मैग्नीट्यूड भी होगा, Scalar में क्या था, डायरेक्शन नहीं थी, इसमें मैग्नीट्यूड भी होगा, डायरेक्शन भी होगी, और मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन है, और ट्रायंगल लॉ, ठीक है, triangle law of vector addition जिसको कहते हैं, ट्रायंगल लॉ को भी ये फॉलो करेंगे। अब आपको चीज इतनी तो क्लियर हो गई होगी कि आखिर डायरेक्शन क्या है, वो चीज आपने देख ली कि जैसे मैंने फाइव किलोमीटर कहा, जैसे मैं फाइव किलोमीटर कहता हूं तो वो इसका मतलब है कि वो क्या है, Scalar quantity है। अब मैं कोई डायरेक्शन उसके साथ लगा देता हूँ, फाइव किलोमीटर नॉर्थ कह देता हूँ, तो वो क्या है, vector quantity है। बट ये चीज तो समझ आ गई, मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है, तो vector quantity है। अभी ट्रायंगल लॉ क्या चीज है ये देखते हैं। तो यहाँ पर हम ब्रीफली तो डिस्कस नहीं करेंगे, जैसे कि क्लास इलेवेंथ में आपने पढ़ा होगा वैसे नहीं देखेंगे, हल्का बहुत मैं एक आपको बेसिक आइडिया दे देता हूँ अबाउट ट्रायंगल लॉ। तो ट्रायंगल लॉ क्या होता है दोस्तों, सपोज एक वेक्टर आपको इस तरीके से दिया है और उसकी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन आपको दी है, ठीक है, एक वेक्टर है, वेक्टर नंबर वन इसको हम नाम दे देते हैं। फिर दूसरा वेक्टर आपको दिया है इस तरीके से, इधर इसकी डायरेक्शन दी है वेक्टर नंबर टू। तो according to the triangle law अब हम क्या करेंगे, एक वेक्टर ये है, दूसरा वेक्टर ये है, तो हमें फाइंड करना है नेट वेक्टर क्या होगा या टोटल वेक्टर क्या होगा, ठीक है, यानी कि रिजल्टेंट वेक्टर क्या होगा। तो ट्रायंगल लॉ क्या कहता है, अगर दो वेक्टर इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट मैग्नीट्यूड के दिए हैं और अगर हम उन उनसे हमने रिजल्टेंट वेक्टर को निकालना है तो हम उसको इन दो को अगर ट्रायंगल की दो साइड माने तो तीसरा साइड जो निकलेगी वो क्या होगी, रिजल्टेंट वेक्टर होगी, ठीक है। ट्रायंगल की जो तीसरी साइड निकलेगी वो क्या निकलेगी, रिजल्टेंट वेक्टर निकलेगी, ठीक है, चीजें समझ में आ गई। And suppose this will be the theta angle, vector one और वेक्टर टू के बीच अगर थीटा एंगल बनेगा तो जो आर की वैल्यू होगी वो कितना हो जाएगी, अंडर रूट फर्स्ट वेक्टर का स्क्वायर प्लस सेकंड वेक्टर का स्क्वायर प्लस कॉस थीटा, ठीक है, ये बन जाएगी पूरी की पूरी इसकी वैल्यू। तो अब वैल्यू वैल्यू तो आपके लिए काम की नहीं है, बस यही चीज आपने याद रखनी है। अगर फर्स्ट वेक्टर, अगर कोई दो वेक्टर हम लें और दो वेक्टर की डायरेक्शन कुछ इस प्रकार से हो कि वो ट्रायंगल की दो साइड को बनाए, तो जो इन इन दोनों वेक्टरों को मिला के जो रिजल्टेंट वेक्टर बनेगा वो इन दोनों साइड की तीसरी ट्राइंगल की जो साइड बनेगी उसके इक्वल बनेगा, ठीक है। और इसकी वैल्यू कैसे निकलेगी मैंने आपको बता दिया, अंडर रूट फर्स्ट वेक्टर का स्क्वायर प्लस सेकंड वेक्टर का square plus the angle between plus cos angle between the two vectors, ठीक है। तो ये हो गया Scalar quantity. Vector quantity समझ में आ गई कि मैग्नीट्यूड भी होगा, डायरेक्शन भी होगा और ट्रायंगल लॉ को भी फॉलो करेगी। ऑलराइट, अब कुछ मैं एग्जांपल आपको दे देता हूं। सबसे पहले Scalar quantity का एग्जांपल मैं दे दूं आपको दोस्तों। सबसे पहले होता है मास, ठीक है। अब Scalar quantity में मैंने क्या बताया था, Scalar quantity में मैंने बताया था जब आप सिर्फ सिर्फ और सिर्फ किसकी बात करते हैं, मैग्नीट्यूड की बात करते हैं, डायरेक्शन की बात नहीं करेंगे। जैसे कि अगर मास की बात करूं या वेट की मैं बात करूं दोस्तों, आपका वेट कितना है, मास भी केजी में आएगा, वेट भी केजी में आएगा, ठीक है। चलो वेट, वेट, वेट में क्या होता है दोस्तों, वेट जैसे हमारा होता है, वेट की एक डायरेक्शन होती है दोस्तों कि टुवर्ड्स द अर्थ लगता है वेट हमेशा, क्योंकि अर्थ हमें जो अट्रैक्ट करती है वही वेट होता है। तो वेट इसमें नहीं डालते हैं, सिर्फ और सिर्फ मास डाल दो Scalar quantity में। अब मास क्या होता है दोस्तों, सपोज किसी के अंदर क्या होगा, mass is the total matter consist in a body, यानी कि किसी भी बॉडी के अंदर कितना मैटर कंसिस्ट है उसको हम मास कहेंगे। सपोज आपके अंदर 25 केजी मैटर कंसिस्ट है तो आपका मास कितना हो गया, 25 केजी। अब हम इसमें डायरेक्शन देंगे क्या, जैसे मैं वेट कह रहा हूं ना, वेट क्या होगा, वेट तो डाउनवर्ड लगेगा दोस्तों, अर्थ की तरफ को लगता है, तो कहीं ना कहीं एक प्रकार की डायरेक्शन इसमें आ जाती है, बट मास में कोई डायरेक्शन नहीं आती है, ठीक है। तो मास क्या होगा, Scalar quantity है। अब हम बात करते हैं स्पीड की। हम क्या कहते हैं, वो 20 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहा है, ठीक है। कोई बाइक है वो 100 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से, जो राइडर्स होते हैं वो चलाते हैं 100 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से, तो हम डायरेक्शन तो नहीं बताते ना उसमें, ठीक है। तो हम जब भी गाड़ी चलाते हैं तो स्पीड बताते हैं उसकी, और हम डायरेक्शन की जिक्र नहीं करते हैं, तो that means speed is also a scalar quantity, ठीक है। इसके अलावा हम टाइम की बात करते हैं। टाइम हम क्या कहते हैं, कितना हो गया, आपसे टाइम पूछा जाता है कि आप कब से ये काम कर रहे हैं, तो मैं कहूंगा जैसे एक घंटे से काम कर रहा हूँ, पचास सेकंड से ये काम कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैंने पचास सेकंड से ये काम कर रहा हूँ कहा, मैंने बोला कोई डायरेक्शन तो नहीं बताई ना, तो डायरेक्शन नहीं आई, that means Scaler quantity. तो अगर आपको कोई भी एग्जाम टाइम में कोई भी क्वांटिटी दे दे और कह दे ये Scalar है या वेक्टर, तो आप क्या करेंगे, सीधा देखेंगे। अगर सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन की बात ही नहीं हो रही है, तो आप सीधा Scalar में टिक कर देंगे। और आपको लगता है कि डायरेक्शन की भी बात हो रही है तो सीधा सीधा वेक्टर में। जैसे वेक्टर के एग्जाम्पल देख लो आप, वेक्टर का पहला एग्जाम्पल है दोस्तों डिस्प्लेसमेंट, सबसे बड़ी चीज है। अब यहाँ पर एक चीज और है Scalar quantity में, डिस्टेंस है। जब मैं डिस्टेंस की बात करूंगा ना दोस्तों, तो डिस्टेंस मीन्स होता है दूरी, दूरी तय करना। अब दूरी वो किसी भी डायरेक्शन में हो सकती है, ठीक है। तो दूरी के साथ हम डायरेक्शन नहीं बताते, हम कहते हैं पांच किलोमीटर आपने तय किया है, that means we are talking about what, distance की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। किसकी बात कर रहे हैं, डिस्टेंस की बात कर रहे हैं। बट अगर हम बात करते हैं अगर मैं बात करता हूं डिस्प्लेसमेंट की, तो डिस्प्लेसमेंट मीन्स क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट इज द क्वांटिटी जिसमें कि हम फिजिकल क्वांटिटी जिसमें कि हम डायरेक्शन की भी बात करेंगे। डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहा हूं तो 5 किलोमीटर अगर आप ईस्ट की तरफ चले हैं, दैट मीन्स हम डिस्टेंस की बात नहीं कर रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहे हैं। अब क्या है डिस्प्लेसमेंट, ये हम नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से आपसे डिस्कस करेंगे। डिस्प्लेसमेंट के अलावा वेलोसिटी होती है दोस्तों। वेलोसिटी में भी हम जैसे स्पीड बताते हैं वैसे ही बताएंगे, जैसे 50 किलोमीटर पर आवर बोलेंगे, लेकिन इसमें डायरेक्शन भी जोड़ देंगे। वही स्पीड में अगर हम डायरेक्शन को जोड़ दें तो वेलोसिटी बन जाती है वो, ठीक है। जैसे मैं कहूँ 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ईस्ट की डायरेक्शन, नॉर्थ डायरेक्शन में वो चल रहा है, दैट मीन्स ये क्या है, स्पीड नहीं है, ये क्या हो गई 50 किलोमीटर पर आवर नॉर्थ, ये क्या हो गई, वेलोसिटी हो गई। अब क्या होते हैं ये अच्छी तरीके से डिस्कस करेंगे इसके नेक्स्ट पार्ट में। Distance, displacement, speed, velocity, acceleration, ये सारी की सारी नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। उसके अलावा दोस्तों एक्सेलरेशन हो गया, ठीक है, नोट कर लेना ये क्वांटिटीज आपसे कभी पूछ सकता है। एक्सेलरेशन जो है वो भी एक क्या है, vector quantity है। उसी के साथ साथ फोर्स भी क्या है, vector quantity है, क्योंकि फोर्स की भी एक डायरेक्शन होती है ना दोस्तों। जैसे ये कोई बॉक्स है, अब ये किस डायरेक्शन में चलेगा वो डिपेंड करेगा कि इस पे फोर्स इधर साइड से लग रहा है या इसमें फोर्स इधर से लग रहा है, ऊपर, नीचे से लग रहा है या ऊपर से ऊपर। तो इन चार फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा कि किस डायरेक्शन में कहां से लग रहा है फोर्स। तो ये भी क्या होगी, एक vector quantity होगी। तो vector quantity में आपको क्या डिस्टेंस के साथ साथ डिस्प्लेसमेंट भी मिलेगा। लेकिन अब यहां पर दोस्तों एक केस आ जाता है, ठीक है, अलग सा केस, उसको हम देख लेते हैं, जिसको हम Tensor quantity कह रहे थे, वो भी हम देखेंगे अभी। तो एक केस ये आ जाता है दोस्तों इलेक्ट्रिक करंट का, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट का केस आ जाता है। तो इलेक्ट्रिक करंट में क्या होता है दोस्तों, इलेक्ट्रिक करंट दो है जो डायरेक्शन, इलेक्ट्रिक करंट अगर आपके पास आता है, क्योंकि एग्जाम में ये पूछ सकता है, क्योंकि एक्सेप्शन केस है। इलेक्ट्रिक करंट में दोस्तों डायरेक्शन होती है, हाँ इलेक्ट्रिक करंट की डायरेक्शन होती है। अब ये जब हम इलेक्ट्रिक करंट चैप्टर में पहुंचेंगे इसको कवर करते हुए, तो आपको चीजें समझ में आएगी कि किस प्रकार से इलेक्ट्रिक करंट में डायरेक्शन होगी। तो अभी आपको सिर्फ याद रखना है दैट इलेक्ट्रिक करंट में डायरेक्शन होती है, बट ये ट्राइंगल लॉ को फॉलो नहीं करता। मैंने आपको बताया था अभी vector quantity होने के लिए मैग्नीट्यूड भी होना चाहिए, डायरेक्शन भी होना चाहिए और साथ ही ट्राइंगल लॉ को भी फॉलो करना चाहिए। तो इलेक्ट्रिक करंट एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जिसकी मैग्नीट्यूड भी रहता है, डायरेक्शन भी रहता है, बट ट्राइंगल लॉ को फॉलो नहीं करता है, इसलिए ये vector quantity नहीं है, इसीलिए ये क्या है, Scalar quantity के अंदर आता है। तो आप याद रख लेना कि इलेक्ट्रिक करंट जहां पर भी दिखे डायरेक्शन तो होगी लेकिन Scalar quantity. और क्यों Scalar quantity है, क्योंकि ट्राइंगल लॉ को फॉलो नहीं करता है। ठीक है, आई होप चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। ये एक्सेप्शन केस है, पूछ सकता है आपको, ठीक है, तो इसको बिल्कुल आपने याद रखना है। अब चलते हैं दोस्तों, Scalar हो गया, vector quantity हमने समझ ली।
ठीक है, Scalar quantity क्या थी? सिर्फ मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन नहीं। Vector quantity, vector quantity में क्या था? मैग्नीट्यूड भी, डायरेक्शन भी, और तीसरी एक और चीज जो कि इलेक्ट्रिक करंट फॉलो नहीं करता है, ट्रायंगल लॉ को भी फॉलो करना। ट्रायंगल लॉ भी क्या था मैंने आपको समझा दिया। अब चलते हैं दोस्तों Tensor quantity की तरफ। अब ये Tensor quantity क्या बला है दोस्तों? तो Tensor quantity दोस्तों ऐसी क्वांटिटीज होती हैं, ठीक है, जहां पर आपको मैं डेफिनेशन बता देता हूं। Tensor quantities are those quantity जिसमें कि डायरेक्शन भी रहती है, मैग्नीट्यूड भी रहता है, बट जैसे आप ओरिएंटेशन चेंज कर लें तो मैग्नीट्यूड चेंज हो जाता है। मैं यहां पर लिख देता हूं Tensor quantity, ये आप बिल्कुल याद रखना अच्छी तरीके से, मैं अभी समझा भी दूंगा हल्का फुल्का। Tensor quantity those quantity, ठीक है, ऐसी क्वांटिटी जिसमें कि मैग्नीट्यूड चेंज विथ ओरिएंटेशन या direction, magnitude changes with change in direction, यानी कि आप जैसे ही दिशा को बदलेंगे ना या ओरिएंटेशन बदल देंगे किसी चीज का, तो उसका मैग्नीट्यूड भी चेंज हो जाएगा, या तो मैग्नीट्यूड बढ़ जाएगा या घट जाएगा, तो उसको Tensor quantity कहते हैं। अच्छी तरीके से मैं समझाता हूं, इसका एग्जांपल आप याद रखना, स्ट्रेस। ठीक है, स्ट्रेस क्या होता है ये चीज मैं आपको बताता हूँ। Suppose this is a block, ठीक है, एक अलग पेन से बताता हूं मैं। सपोज ये एक ब्लॉक है, ठीक है, अब इस ब्लॉक में मान लो मैं ऊपर तरफ से फोर्स लगाता हूं, या आपकी बुक है या आपका टेबल है, आप क्या करते हैं ऊपर की तरफ से, ठीक है, ऊपर से नीचे की दिशा में इसमें क्या लगाते हैं, फोर्स लगाते हैं। अब ये तो आपने फोर्स लगाया नीचे की डायरेक्शन में, ठीक है, अब फोर्स से क्या, अब फोर्स आपका किसी एक पर्टिकुलर एरिया में क्रिएट हो रहा होगा, यानी प्रेशर भी क्रिएट हो रहा होगा कहाँ की ओर, नीचे की डायरेक्शन में। अब नीचे की डायरेक्शन में फोर्स और प्रेशर लग रहा है तो एक रिएक्शन आपको मिल, देखने को मिलेगा, ठीक है, क्योंकि हमने अगर हम थर्ड लॉ जैसे ही पढ़ेंगे फोर्स का तो उसमें क्या पता पता लेगा हमें कि every action has its equal and opposite reaction, तो ऐसे रिएक्शन फोर्स मिलेगा ब्लॉक से ऊपर की तरफ। अगर आप नीचे की तरफ फोर्स प्रेशर लगा रहे हैं तो ऊपर की तरफ भी आपको फोर्स देखने को मिलेगा, और ऊपर का जो ऊपर की डायरेक्शन में ये फोर्स लग रहा है, ठीक है, जो रिएक्शन फोर्स लग रहा है, ये भी क्या एक पर्टिकुलर एरिया में ही क्रिएट करेगा, तो यहां पर ही क्रिएट हो जाता है आपका स्ट्रेस, ठीक है। जो जैसे जो आपने लगाया ऊपर से वो तो बल है, फोर्स है, लेकिन जो नीचे से लगता है वो क्या करेगा, वो स्ट्रेस के फॉर्म में होगा। जैसे उसमें प्रेशर है तो यहाँ से स्ट्रेस के फॉर्म में होगा, ठीक है। और प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है, F upon A, force per unit area is called pressure. Similarly stress भी क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया। तो जो नीचे से रिएक्शन में लगता है वो क्या लगेगा, स्ट्रेस लगेगा, ठीक है दोस्तों। तो एक कंडीशन ये हो गई, ठीक है। अब मान लो यही सेम ब्लॉक है, एक बार तो आपने ऊपर से फोर्स लगा दिया फर्स्ट केस में, अब सेकंड केस में क्या करते हैं, आप यहां पर से फोर्स लगाते हैं इस डायरेक्शन से, ठीक है, इस तरफ से आप फोर्स लगाते हैं। अब नॉर्मल रिएक्शन इसके अपोजिट यानी कि इधर से इधर को क्रिएट होगा, राइट।
तो reaction force opposite direction, force आपने नॉर्मल जो आपका जो फोर्स था वो आपने इधर डायरेक्शन में लगाया है यूँ, और रिएक्शन कहाँ से मिला, इधर को मिला। तो अब देखो, अब जो स्ट्रेस पहले क्रिएट हो रहा था, अब यहाँ पर भी स्ट्रेस क्रिएट होगा अपोजिट डायरेक्शन से जो आ रहा है, अंदर से जो ब्लॉक के रिएक्शन से जो फोर्स आ रहा है उसमें भी स्ट्रेस क्रिएट होगा। लेकिन अगर आप देखेंगे जो फर्स्ट का स्ट्रेस था, फर्स्ट कंडीशन में जो नीचे से ऊपर की तरफ को जो स्ट्रेस लग रहा था उसकी जो मैग्नीट्यूड होगी वो एकदम डिफरेंट होगी देन जो ये वाला सेकंड केस में जो स्ट्रेस लग रहा था। सपोज यहाँ पर से जो आप फोर्स लगा रहे थे, पाँच न्यूटन का फोर्स लगा रहे थे, ठीक है, और इसी तरीके से न्यूटन पर मीटर में होगा क्योंकि एफ अपॉन ए है इसका फॉर्मूला, प्रेशर का कितना होता है, फोर्स का न्यूटन पर मीटर होगा। तो मान लो फर्स्ट केस में आप पाँच न्यूटन का फोर्स लगा रहे थे और स-, आपको चार न्यूटन पर मीटर का क्या लग रहा था, स्ट्रेस लग रहा था पहले केस में। तो अब जो दूसरे केस में आपने जो फोर्स लगाया, मान लो ये भी आपने पाँच न्यूटन का ही फोर्स लगाया, लेकिन यहाँ पर से स्ट्रेस जो है वो कम हो सकता है, वो होगा कि टू न्यूटन पर मीटर का लग सकता है स्ट्रेस। तो देखा आपने पहले फोर न्यूटन पर मीटर था, अब टू न्यूटन पर मीटर हो गया। कैसे? आपने तो फोर्स तो अभी भी लगा रहे हो, प्रेशर भी लगा रहे हो, लेकिन आपने सिर्फ और सिर्फ क्या बदल दी, डायरेक्शन बदल दी, तो स्ट्रेस की भी डायरेक्शन चेंज हो गई। तो इस तरीके की यूनिट्स जिनका की ओरिएंटेशन या डायरेक्शन चेंज होने के साथ साथ मैग्नीट्यूड चेंज हो जाए तो उन्हीं को क्या कहते हैं हम, टेंसर क्वांटिटीज कहते हैं। टेंसर क्वांटिटीज में अगर आपने सेंटर ऑफ मास या जिसको हम कहते हैं टेंसर क्वांटिटी का एक और एग्जांपल है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, सॉरी, ठीक है, moment of inertia. Moment of inertia की वैल्यू अगर आप निकालेंगे, suppose this is the rod, और अगर आप सेंटर से इस रॉड को इसके एक्सिस में रोटेट करवाएँगे तो आप देखेंगे जो आई की वैल्यू यानी कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो कुछ अलग वैल्यू आएगी। और इसी तरीके से आप इसी रॉड को इस तरीके से पकड़ेंगे और इसमें सेंटर से ना रोटेट करके इसको एक किनारे से आप रोटेट कराएँगे और फिर, अ, इनर्शियल निकालेंगे, इसका क्या मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे, तो इसकी डिफरेंट वैल्यू आती है। ठीक है, आप कितनी वैल्यू आती है आगे हम देख लेंगे, ठीक है, जब पढ़ेंगे हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम देख लेंगे कि रॉड में सेंटर की तरफ से डालेंगे और ये एक किनारे से कॉर्नर से रोटेट करवाएँगे तो इनर्शिया में या मोमेंट ऑफ इनर्शिया में कितना डिफरेंस आता है। तो आपने देखा कि जैसे हमने डायरेक्शन बदली, पहले सेंटर में थे, कॉर्नर की तरफ गए, तो जैसे ही डायरेक्शन या ओरिएंटेशन हमने चेंज किया तो मैग्नीट्यूड ही बदल जाता है। तो इसे ऐसी क्वांटिटीज को क्या कहते हैं दोस्तों, टेंसर क्वांटिटीज कहते हैं। तो ये हो गया, आई होप चीजें आपके समझ में आई होंगी कि आखिर Scalar quantity क्या होती हैं जिसमें मैग्नीट्यूड भी हो डायरेक्शन नहीं हो, vector quantity जिसमें मैग्नीट्यूड भी हो डायरेक्शन भी हो और साथ ही साथ ट्रायंगल लॉ को भी फॉलो करे। लेकिन इलेक्ट्रिक करंट क्योंकि मैग्नीट्यूड भी होता है डायरेक्शन भी होता है, ट्रायंगल लॉ को फॉलो नहीं करता, इसलिए Scalar quantity है। Tensor quantity ऐसी क्वांटिटी जिसमें कि ओरिएंटेशन या डायरेक्शन चेंज कर दो तो मैग्नीट्यूड भी चेंज हो जाए। जैसे कि एग्जांपल इसका लिख लो, स्ट्रेस।
स्ट्रेस हमने देख लिया, ठीक है। ऐसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी एक इसका एग्जांपल होता है, पूछ सकता है एग्जाम में, ठीक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में भी जैसे ही थोड़ा डायरेक्शन बदल देते हैं तो उसकी वैल्यू चेंज हो जाती है, ठीक है, और उसका एंगल ही पूरा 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 बदल जाता है। अब कैसे वो हम लाइट चैप्टर में पढ़ लेंगे। और उसी के साथ साथ moment of inertia, moment of inertia, this three are the example of tensor quantity. तो ये तीनों चीजें आप याद रखना, Scalar, वेक्टर और Tensor quantity, ठीक है दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था दोस्तों। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी, कंसेप्ट आपके क्लियर हुए होंगे। अगर ऐसा ही हुआ, कंसेप्ट आपके क्लियर हुए, वीडियो आपको पसंद आई तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए, अच्छा खासा लाइक कर देना दोस्तों। अगर अच्छा लगा हो, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक भी कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, कम से कम पता तो चलेगा कि कितना आपको इसका बेनिफिट हो रहा है। और साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि आपका इस वीडियो से बेनिफिट हुआ तो दूसरों तक भी ये बेनिफिट पहुंचाइए, शेयर जरूर करना इस वीडियो को। और ऐसी ही और भी वीडियो से रूबरू होने के लिए चैनल को आप Subscribe कर सकते हैं दोस्तों। और जो लोग सिर्फ और सिर्फ Physics का लेक्चर फॉलो कर रहे हैं उनको मैं बता दूं, ज्योग्राफी का हमने lucent में अराउंड 65% कोर्स कवर कर लिया है, तो आप चाहें तो lucent ज्योग्राफी भी देख सकते हैं। और Physics भी कंटिन्यूअसली चल रही है, तो Subscribe जरूर करना और बेल नोटिफिकेशन आती है जो उसको भी जरूर प्रेस करना, क्योंकि जैसे ही वीडियो आ जाएगी आप तक नोटिफिकेशन उसका पहुंच जाएगा दोस्तों। तो लगभग हम शाम के टाइम पे छः सात, छः से सात बजे के बीच किसी भी टाइम इसको रिलीज करते हैं, या सात से बाद भी, यानी कि शाम को सात आठ बजे तक आप मान के चलिए कि Physics की वीडियो आ जाती है, तो आप चाहें तो Subscribe करके उस समय चेक कर सकते हैं, ठीक है, नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, या आप चैनल पे ही जाके एक बार चेक कर सकते हैं कि वीडियो आई है कि नहीं, ठीक है दोस्तों। तो कल संडे के उस, अ, संडे के उससे नहीं आ पाई थी वीडियो, लेकिन आज हमने बना दी है दोस्तों। तो वीडियो को लाइक Share Subscribe जरूर करना और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। टिल देन आप अपनी पढ़ाई कीजिए। जय हिंद, जय भारत।